हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का लर्न एंड फन पे मेरे साथ। मेरा नाम है तान्या शर्मा और आज बच्चों हम लोग करने वाले हैं क्लास 10th का पहला chapter a letter to God written by G L Fuentes. तो यार जितने भी बच्चे न्यू हैं पहले तो welcome, and जितने भी बच्चे मुझे नहीं जानते हैं, मेरा नाम तान्या शर्मा है और मैं आपको इस चैनल पे English पढ़ाती हूँ। लास्ट ईयर मैंने बच्चों को हिंदी भी पढ़ा दिया था क्योंकि उनके एग्जाम्स थे एंड uh, काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स रहा है आपके सीनियर्स का। अगर आप लोग मुझे पहली बार देख रहे हो तो आप लोग चैनल पे जाके चेकआउट भी कर सकते हो। अगर आप चैनल के लाइव वाले सेक्शन में जाओगे और वहाँ पे रीसेंट English की मैराथन्स वगैरह देखोगे तो आपको कमेंट से पता चल जाएगा कि उनका बोर्ड का एग्जाम English का काफ़ी अच्छा गया है एंड लमसम ट्वेंटी थाउजेंड बच्चों ने मैराथन को अटेंड करा था। और ये सब मैं इसलिए बता रही हूँ ताकि आपको थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आ जाए कि हाँ आप सही चैनल पर आए हो एंड आपको यहाँ पे बहुत ही फैंटास्टिक तरीके से English पढ़ाया जाएगा एंड केवल पढ़ाया नहीं जाएगा बट जो चीज़ें इंपॉर्टेंट है वो सिखाया भी जाएगा ताकि आप अपने बोर्ड के एग्जाम को बहुत अच्छे से करके आ पाओ। एंड ये चीज़ वेल प्रूवन है, अभी रिजल्ट में भी आपको दिखेगा ही, बट उससे पहले भी अगर आप जाओगे चैनल पे मोस्ट पॉपुलर पे तो आपको छः सात English की क्लासेस दिखेंगी जिस पे काफ़ी अच्छे व्यूज़ हैं। व्यूज़ तो छोड़ो, कमेंट्स आप जाकर देखोगे अपने सीनियर्स के तो आपको उनका फीडबैक पता चलेगा। खैर ये तो रही मेरे बारे में बात। तो मैं ये होप करती हूँ कि हमारी जो इस साल की जर्नी है, इस साल की क्लास 10th की जर्नी है, वो भी बहुत अमेजिंग रहने वाली है। सो मैं आपको बता दूँ, ये चैप्टर मैं आपको स्टोरी फॉर्म में बताने वाली हूँ बहुत ही आसान तरीके से, ताकि आपको दोबारा कभी ये चैप्टर पढ़ने की ज़रूरत ही ना पड़े। अगर आपको एनसीईआरटी की लाइन बाय लाइन, एक एक लाइन, एक एक वर्ड का मीनिंग आ, करते हुए इस स्टोरी को पढ़ना है तो मैं लिंक नीचे डाल दूंगी, वो भी मैंने करा रखा है, आप लोग वो भी चेकआउट कर सकते हो, उसे भी पढ़ सकते हो। फिलहाल हम लोग चलते हैं class 10th letter to God G L Fuentes पे। अच्छा ऑल्सो ये जब चैप्टर मैं ख़त्म करा दूंगी ना बच्चा पार्टी, तो मैं आपको इसके पांच क्वेश्चंस दूंगी, ठीक है, होमवर्क के लिए, ताकि आपकी प्रैक्टिस बनी रहे। तो वो पांच क्वेश्चन आप लोग कहाँ करोगे, डिस्क्रिप्शन में देखोगे एक फॉर्म है, एक लिंक है बेसिकली, आप उस लिंक पे क्लिक करोगे, बिल्कुल फ्री है। पांच क्वेश्चन पूछे जाएंगे इस चैप्टर से रिलेटेड, आपको आंसर देना है ताकि मुझे पता चल जाए कि हाँ आपने क्लास अच्छे से अटेंड करी है और आपको अच्छे से समझ में आया है, कितना आया है, ठीक है। बिल्कुल फ्री है। एंड मैं हमेशा बोर्ड वाले बच्चों को भी बोलती थी कि क्वेश्चन प्रैक्टिस किया करो, तो मैंने सोचा कि स्टार्टिंग के सेशन में मैं ही बच्चों को क्वेश्चन दे देती हूँ, वो कहाँ ढूंढेंगे, प्रैक्टिस करेंगे। तो पांच क्वेश्चन आपको मिलेंगे, आपको उसका जवाब देना मेरे को, और डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, लिंक पे क्लिक करके आप क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर सकते हो। साथ ही साथ अगर आप लोग ज्वाइन करना चाहते हो क्लास 10th का Believers Batch, तो वो भी यार आप लोग कर सकते हो। शुरू हो रखा है Believers Batch एंड उसमें एक एक चीज़ बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से मैंने समझा रखी है। सो, अभी हम आगे चलते हैं। a letter to god सबसे पहले बच्चों लिखा किसने है ये जानना बहुत ज़रूरी है। सो जी एल फ्यूंतेस ने इस चैप्टर को लिखा है। इस लेक्चर के अंदर मैं केवल आपको वही बातें बताऊंगी, सिर्फ उतनी जितनी ज़रूरत है, उससे ज़्यादा आपको एक्स्ट्रा मैं अभी इस लेक्चर में नहीं बताऊंगी। सो ऑथर है जी एल फ्यूंतेस, ठीक है। अब यहाँ पर ये जो कहानी है बच्चों शुरू होती है एक फार्मर से जिसका नाम है लेंचो।
अब आपको पता ही है यार, एक फार्मर अपनी फील्ड्स पे कितनी ज़्यादा मेहनत करता है, कितना ज़्यादा एफर्ट मारता है वो अपनी फील्ड के ऊपर, राइट। तो यहाँ पर भी एक ऐसा ही फार्मर होता है लेंचो, जो बहुत ज़्यादा मेहनत करता है। उसका एक लौता घर होता है वैली में। वैली क्या होता है? घाटी, ठीक है, जैसे घाटी होती है ना, तो उसके बिल्कुल टॉप पर एक लो हिल की पहाड़ी होती है। आप बोलोगे मैम टॉप भी बोल रहे हो, लो भी बोल रहे हो, क्या बोल रहे हो? देखो एक वैली है, एक घाटी है बेसिकली, ठीक है। अब एक घाटी में पहाड़ी है, इस पहाड़ी की जो हाइट है वो लो है, बट लो कम हाइट की पहाड़ी के टॉप पर, यहाँ पर क्रेस्ट पर, टॉप और क्रेस्ट सेम है, यहाँ पर एक घर है, द हाउस मतलब इकलौता, ओनली हाउस है, ठीक है। और वो किसका है? लेंचो का है। और लेंचो ने क्या कर रखा है? फील्ड ऑफ राइप कॉर्न, ये भुट्टे हैं ना, भुट्टे, इसकी इसकी फील्ड है, ठीक है, राइप कॉर्न की फील्ड है। आपको याद रखना है, ये क्वेश्चन आ जाता है किस चीज की फील्ड थी, राइप कॉर्न, कॉर्न की फील्ड थी। इतना समझ में आया? एक आदमी है लेंचो, उसका एक घर है, कहाँ पर है घर? Crest of a low hill, यानी कि कम हाइट वाली पहाड़ी के क्रेस्ट टॉप पर उसका घर है और उसकी एक फील्ड है राइप कॉर्न की। अब क्या होता है बच्चों, एक दिन पूरी सुबह ये नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में, वेरी इंपॉर्टेंट एग्जाम के पर्सपेक्टिव से, कि बेचारा लेंचो ऐसे नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में देख रहा है कि यार कब बारिश आएगी, कब मेरी फसलें अच्छी होंगी, है ना, कब मैं इनको बेच के पैसे ला पाऊंगा। तो वो बारिश का बेसब्री से इंतजार कर रहा होता है और उसे लग रहा होता है कि आज मुझे आसमान देख के लग रहा है, आज बादल देख के लग रहा है कि बारिश आएगी, तो वो पूरे दिन नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में देखता रहता है। इतने में ही क्या होता है, उसकी बीवी उसे खाने के लिए आवाज देती है, उसके बच्चे भी बाहर खेल रहे होते हैं। सो उसकी बीवी बोलती है यार तुम अंदर आ जाओ, खाना खा लो। ड्यूरिंग द मील, अब खाना खाते हुए जैसे लेंचो ने प्रिडिक्ट किया होता है, यानी कि जैसे लेंचो ने अनुमान लगाया होता है, बिल्कुल उस हिसाब से बच्चों बड़ी बड़ी बारिश की बूंदें गिरने लगती हैं। Big drops of rain begin to fall, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन से बड़ी बड़ी बारिश की बूंदें, जो बादल आते हैं, बड़ी बड़ी बारिश की बूंदें गिरने लगती है। अब ये मैंने आपको थोड़ा सा समझाने के लिए दिखा रखा है कि यहाँ पर देखो एक पहाड़ी है कम हाइट की, ज्यादा हाइट नहीं है पहाड़ी की, बहुत ऊंचा पहाड़ नहीं है, एक पहाड़ी है, उसके टॉप पर क्रेस्ट पर एक घर है। ये लेंचो का घर है, ये लेंचो के बच्चे हैं, ये लेंचो हो गया। अब ये इसकी राइप कॉर्न की फील्ड हो गई और ये बारिश गिरना शुरू हो गई। अब भैया यहाँ पर वो बहुत ज्यादा खुश होता है, वो बोलता है, अब ये जो वो बोलता है ना, ये चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है। वो बोलता है कि अरे भाई ये बारिश की बूंदें नहीं है, ये रेन ड्रॉप्स नहीं है, ये तो न्यू कॉइन्स हैं। अब आप लोग याद रखना बच्चे, बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं इसमें। उसने बारिश की बूंदों को, रेन ड्रॉप्स को क्या बोला?
उसने बोला कि ये तो न्यू कॉइन्स हैं, जो बड़ी वाली बूंदे हैं वो टेन सेंट है। सेंट क्या होता है? एक छोटी करेंसी, लेटिन अमेरिका साइड की एक छोटी करेंसी होती है सेंट। जैसे हमारी छोटी करेंसी क्या है? पैसा, वैसे उनकी छोटी करेंसी क्या है? सेंट। तो यहाँ पे उसने बड़ी बूंदों को क्या बोला कि ये तो टेन सेंट है, क्योंकि ऑब्वियसली जो बारिश की बूंदें आ रही हैं उससे फील्ड अच्छी होगी, फिर उससे पैसा मिलेगा, है ना। तो वो बोल रहा है बड़ी बूंदें टेन सेंट है, जो छोटी वाली है वो फाइव सेंट है। याद रखना यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, रेन ड्रॉप को उसने न्यू कॉइन बोला, बड़ी वालों को टेन सेंट बोला, छोटी वालों को फाइव सेंट बोला। अब भैया सब अच्छा हो रहा है, सब अच्छा हो रहा है। सडनली बच्चों बहुत तेज हवाएं चलने लगती हैं, बहुत तेज तूफान आने लगता है। A strong wind began to blow, ठीक है, बहुत तेजी से हवाएं चलने लगती हैं और धीरे धीरे बारिश के साथ साथ हम देखते हैं हेल स्टोन्स। हेल स्टोन्स क्या होते हैं? ओले, है ना, जो अभी कुछ दिनों पहले भी बारिश हुई थी तो बड़ी तेजी से ओले गिरे थे यहाँ तो गुड़गांव में। तो यहाँ पे बड़े बड़े ओले जो होते हैं वो गिरने लगते हैं। अब वो बोल रहा है यार अभी तक तो मामला माजरा ठीक लग रहा था मेरे को, है, और अब मैं देख रहा हूँ एकदम से बड़े बड़े ओले गिर रहे हैं। अब यहाँ पर आती है कंफ्यूजन, बच्चे यहाँ पर नंबर लूज करके आते हैं। वो क्या बोलता है कि ये जो ओले हैं ना, रिजेंबल मतलब किसी की तरह दिखना, सिमिलर दिखना, तो ये जो ओले हैं ये किसकी तरह दिख रहे हैं? न्यू सिल्वर कॉइन्स की तरह दिख रहे हैं ना, छोटे छोटे से व्हाइट व्हाइट से सिल्वर कॉइन्स। यहीं पे बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि न्यू कॉइन्स और न्यू सिल्वर कॉइन्स। याद रखना रेन ड्रॉप को खाली बारिश को उसने बोला था न्यू कॉइन्स, खाली न्यू कॉइन्स, बट यहाँ पे हेल स्टोन्स को क्या बोला था? New silver coin. Silver word add होता है जब हेल स्टोन आता है, पेपर में क्वेश्चन आ जाता है हेल स्टोन को उसने क्या बोला? न्यू सिल्वर कॉइन, ठीक है। उसने बारिश की बूंदों को क्या बोला? न्यू कॉइन्स। इन दोनों में कंफ्यूज मत होना। अब आगे देखो क्या होता है। अब धीरे धीरे देखते देखते ओले गिर रहे, पूरी की पूरी फील्ड व्हाइट हो गई। व्हाइट मतलब क्योंकि ओले तो व्हाइट होते हैं, तो पूरी जगह ओले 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 हो गई, पूरी फील्ड व्हाइट हो गई। ऐसे लग रहा है भाई किसी ने नमक फेर दिया हो, कवर्ड विद सॉल्ट हो फील्ड, ठीक है। एक भी सिंगल लीफ पेड़ पे बच्चों नहीं बचती, एक भी सिंगल लीफ। मैं दोबारा आपको लेक्चर के बीच में बता रही हूँ, ऐसी एक भी चीज नहीं है आपकी बुक की जो इस लेक्चर में मैं छोड़ूंगी। सारी इंपॉर्टेंट चीजें एग्जाम पर्सपेक्टिव से, चैप्टर पर्सपेक्टिव से आपको इस छोटे से लेक्चर में मिल जाएगा। स्टिल अगर आपका मन है कि हमें एक एक लाइन पढ़ना है, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक डलवा दूंगी, full NCERT line by line करके देख लेना। सो, ये जो फील्ड थी पूरी की पूरी वाइट हो जाती है, नमक से कवर हो जाती है, पूरे के पूरे पेड़ जो है उनकी लीव्स गिर जाती है, एक भी सिंगल लीफ पेड़ पे नहीं बचती है, और जो कॉर्न होता है वो टोटली डिस्ट्रॉय हो चुका होता है। The corn was totally destroyed, पूरी की पूरी फील्ड उसकी डिस्ट्रॉय हो जाती है। अब वो बेचारे की सारी होप, सारी आशाएं खत्म हो जाती हैं कि यार मैंने तो रेनफॉल मांगा था कि मेरी फील्ड अच्छी हो, मैं अपने you know अपने परिवार का पेट भर सकूं, बट ये तो भगवान ने मेरे साथ क्या ही कर दिया। अब वो बहुत दुखी होकर अपने फील्ड के बीचों बीच जाके खड़ा हो जाता है और अपने बच्चों को बोलता है, अब प्लेग, प्लेग क्या होता है? Large group of locust. Locust क्या होते हैं? वो कीड़े जो आपकी फसल खा जाते हैं। तो वो बोलता है अगर वो कीड़े होते हैं ना जो फसल खाते हैं, अगर वो भी भारी तादाद में आते तो वो भी इनसे इससे तो कम ही नुकसान करके जाते।
है ना, इससे ज्यादा फसल हमारे लिए छोड़ जाते, बट ये ओलों ने तो पूरा नुकसान कर दिया, हमारी सारी फसल तबाह कर दी है। अब पूरी रात बच्चों, all through the night Lencho thought only of his one hope. अब लेंचो के मन में केवल एक ही एक आशा थी, हेल्प फ्रॉम गॉड, है ना, कि अब मेरी मदद केवल भगवान कर सकता है। क्योंकि बचपन से ही बच्चों हमें सिखाया जाता है कि भगवान सब देख रहा है, ऊपर वाला सब देख रहा है, है ना, वो जो हमारे अंदर मन में है ऊपर वाला वो भी देख रहा है, ये हमको बताया जाता है। सो यही यहाँ पे लिखा है ऑल थ्रू द नाइट जो लेंचो है वो केवल अपनी एक होप के बारे में सोच रहा था, और वो होप क्या थी? वो होप था हेल्प ऑफ गॉड, जिसको बताया गया था कि भाई भगवान की आंखें सब देख रही हैं, whose eyes as he had been instructed see everything, even what is deep in one's conscience. यानी कि एक आदमी के दिल और दिमाग में क्या है भगवान वो भी देख रहा है। तो इसलिए अब उसका होप था कि केवल मेरा भगवान मेरी मदद करेगा, वो मुझे, उसने मुझे पैदा करा तो मुझे भूखा तो नहीं रहने देगा, ठीक है। अब यहाँ पे बोला गया Lencho was an ox of a man. Ox of a man यानी वेरी स्ट्रॉन्ग मैन। लेंचो एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग आदमी था अपनी फील्ड में, जानवरों की तरह, यानी कि बहुत हार्ड वर्क करके वो काम करता था। But still he knew how to write. अब यहाँ पे स्टिल क्यों लिखा है? क्योंकि ऐसा लगता है लोगों को कि फार्मर्स के लिए लिखना पढ़ना बहुत बड़ी बात है, एक्सेप्शन है, है ना। तो यहाँ पे बोला गया भाई भले ही लेंचो फार्मर था, भले ही लेंचो बहुत काम करता था, भले ही लेंचो अपनी फील्ड्स में यू नो एनिमल की तरह he used to work, but he knows how to write. उसे पता था कि लिखते कैसे हैं। तो उसने क्या करा, संडे, फॉलोइंग संडे, अगले दिन उसने डे ब्रेक मतलब सुबह ही सुबह मॉर्निंग में वो बैठ गया। क्या करने, लेटर लिखने के लिए बैठ गया। उसने सोचा कि मैं लेटर लिखूंगा और मैं खुद लेटर को टाउन तक लेकर जाऊंगा, शहर तक, और फिर मैं उसको क्या कर दूंगा, पोस्ट ऑफिस में दे दूंगा। अब वो लेटर लिख किसको रहा था? It was nothing less than a letter to God. वो भगवान को लेटर लिख रहा था। अगर मैं आप सभी से पूछूं आप भगवान को मानते हो, आप बोलोगे हाँ मानते हैं, हमारी श्रद्धा है। बट क्या आप इस लेवल का मानते हो, आप भगवान को लेटर लिख दो? चलो आप लिख भी दो लेटर तो ज्यादा से ज्यादा मंदिर में जाके लेटर रखाओगे, बट आप में इतना नहीं होगा कि आपको ये हो जाए कि भगवान मेरे लेटर का रिप्लाई करेंगे। बट बेचारा यहाँ पर जो लेंचो है वो इतना ज्यादा मासूम है कि जो बोल दो वो मान ले। उसको लग रहा है भगवान उसके लेटर का रिप्लाई करेंगे, तो वो भगवान को लेटर लिखने बैठ गया। लेटर के अंदर उसने क्या लिखा कि भगवान मुझे हंड्रेड पेसोस की जरूरत है, ठीक है। उसने भगवान से क्या मांगे, सौ पेसोस। पेसोस अगेन करेंसी है उस साइड की, जैसे हमारी है रुपी, तो यहाँ पे उसने हंड्रेड पेसोस भगवान से मांगे। अब वो जाता है, जाके दे आता है लेटर, और लेटर पे कोई एड्रेस वेड्रेस होता नहीं है, कहाँ देना है, केवल गॉड लिखा होता है। अब भाई जो बेसिकली एम्प्लॉय होता है वहां का, ठीक है, वो देखता है डाकिया कि अरे भाई ये क्या है, ये कैसा लेटर है, वो बहुत ज्यादा हंसता है। अब वो लेकर जाता है पोस्ट मास्टर के पास। तो पहले तो पोस्ट ऑफिस का जो एम्प्लॉय होता है वो देखता है, फिर वो अपने जो हेड होता है पोस्ट मास्टर होता है उसके पास लेकर जाता है। पोस्ट मास्टर का थोड़ा हुलिया बता रखा है कि मोटा सा, एमिएबल मतलब बहुत ही फ्रेंडली, खुश मिजाज, जॉली किस्म का आदमी था।
ठीक है, तो बहुत ही अच्छे स्वभाव का आदमी था पोस्ट मास्टर, वो भी एकदम हंसता है, पर हँसते हँसते इमीडिएटली तुरंत वो सीरियस हो जाता है, एकदम से हँसते हँसते वो सीरियस हो जाता है, उसे कुछ हिट करता है, उसे कुछ स्ट्राइक करता है। क्या स्ट्राइक करता है? उसे लगता है कि यार इतना विश्वास, मतलब मैं इसका मजाक उड़ा रहा हूँ, बट आप एक बार इसके विश्वास के बारे में सोचो कि इसे किस लेवल का भगवान पे विश्वास होगा कि इसने लेटर लिख दिया और ये उम्मीद कर रहा है कि इसका रिप्लाई आएगा। सो, अब यहाँ से सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है जो क्वेश्चन में भी पूछा जाता है कि क्या करा, क्यों हेल्प करी पोस्ट मास्टर ने। So in order to not to shake the writer's faith in God, कि ये जो राइटर कौन है, लेंचो, की लेंचो का जो विश्वास था, जो भरोसा था, वो भगवान से डगमगाए नहीं। पोस्ट मास्टर को एक आइडिया आया कि वो इस लेटर का आंसर करेगा, है ना। हमें बोला जाता है ना कि भगवान खुद नहीं आते, किसी रूप में भेज देते। वो वाली कहानी सुनी है आपने कि एक आदमी डूब रहा होता है, है ना, और एक शिप आती है, तो वो बोलते हैं आजा आजा डूब जाएगा। वो बोलते हैं नहीं नहीं तू जा, मेरा भगवान मुझे बचाएगा। ठीक है भाई, दूसरी शिप आती है, दूसरी को भी बोलता है, तीसरी आती है, तीसरी को भी बोल देता है वो, है ना। यहाँ पर वो क्या करता है, फिर मर जाता है, इवेंचुअली डूब जाता है, जाता है ऊपर, हाँ भगवान आपने मुझे क्यों नहीं बचाया। तो भगवान क्या बोलते हैं, अबे वो जो भेज रहा था वो कौन भेज रहा था, मैं ही तो भेज रहा था, अब तू क्या चाहता है मैं खुद अवतार लूँ, राइट। तो यहाँ पे वही वाली बात है कि भाई भगवान किसी ना किसी के रूप में हमारी मदद करते हैं। यहाँ पर पोस्ट मास्टर को लगा कि यार अगर इसका रिप्लाई नहीं किया गया तो इसका तो जो भरोसा है वो डगमगा जाएगा ना भगवान से, तो इसलिए क्या करेंगे, हम आंसर करेंगे इसके लेटर का, हम क्या करेंगे, हम आंसर देंगे। ठीक है, अब वो क्या करता है, अब वो देखता है कि भाई खाली आंसर देने से कुछ नहीं होगा, इसने तो भैया सौ पैसों मांग रखे हैं, इसे तो पैसा भी चाहिए, खाली मेरा अच्छा इंसान बनने से कुछ नहीं होगा कि मैं रिप्लाई कर दूं, नहीं नहीं नहीं, he needs money, that is why is writing letter to God. तो अब वो क्या करता है, जितने भी उसके एम्प्लॉयज होते हैं, जितने भी उसके फ्रेंड्स होते हैं, ठीक है, उनसे रिक्वेस्ट करता है, उनको बोलता है ये एक एक्ट ऑफ चैरिटी है, हम किसी का भला कर रहे हैं, परोपकार कर रहे हैं, उसको ज़रूरत है, तो हम लोग थोड़ा थोड़ा सा कॉन्ट्रीब्यूट करते हैं, यहाँ तक कि वो अपनी सैलरी का पार्ट भी, ठीक है। तो ये ना क्वेश्चन आ जाता है बन के कि उसकी मदद कैसे करी, तो आप ये बोल सकते हो कि भाई he asked for money from his employees, he himself gave part of his salary and asked several friends of his, ठीक है, कि भाई आप मदद करें। एंड वो जो उसके फ्रेंड्स थे दे वर ऑल्सो ऑब्लाइज्ड, वो भी ऐसे फील कर रहे थे कि हाँ हम एक अच्छा काम कर रहे हैं, एक्ट ऑफ चैरिटी कर रहे हैं, तो सब लोग रेडी हो गए कि ठीक है हम लोग थोड़े थोड़े पैसे मिला देंगे। अब बच्चों थोड़े थोड़े पैसे मिलाने के बाद भी सौ में से ये लोग केवल सत्तर पैसों ही अरेंज कर पाए, able to send the farmer only little more than half, केवल सत्तर पैसों का ही अरेंजमेंट यहाँ पर हो पाया। अब भाई क्या होता है, ये दोबारा आता है अगले हफ्ते, लेंचो थोड़ी और जल्दी आ जाता है क्योंकि एक्साइटमेंट होती है कि पैसे आएंगे, लेटर आएगा। और आने के बाद जब उसे लेटर पकड़ाया जाता है कि ये ले भाई तेरा लेटर, अच्छा इसमें ना बिल्कुल भी क्रेडिट नहीं लिया होता पोस्ट मास्टर ने कि वो कहीं बता रहा हो कि मैंने तुम्हारे लिए ऐसा किया, नहीं, उसने भी नॉर्मल देकर ऐसे गॉड लिखकर भेज दिया होता है कि उसे लगे भगवान ने ही भेजा है। तो यहाँ से हमें दिखाई देता है कि जो पोस्ट मास्टर है अच्छा आदमी है, उसने क्रेडिट भी नहीं लिया अपने काम का। तो अब क्या होता है जब लेंचो आता है, so not the slightest surprise of seeing the money, उसकी शक्ल पे थोड़ा सा भी आश्चर्य सरप्राइज नहीं होता। जैसे अगर हम लेटर लिखें, रिप्लाई कर दे भगवान, हम तो अरे है ना, बट उसके उसको है कि अरे ये तो आना ही था, उसे वो सरप्राइज होता ही नहीं है। इतना ज्यादा उसका अटूट कॉन्फिडेंस, अटूट विश्वास था भगवान के ऊपर। जैसे ही वो लेटर खोलता है बहुत गुस्सा आता है। वो खुश नहीं होता कि भगवान ने एटलीस्ट मेरा रिप्लाई किया सत्तर पैसों में, नहीं, उसे कोई हैरानी नहीं थी इस बात की, बल्कि वो गुस्सा हो जाता है जैसे ही वो पैसे काउंट करता है कि ये क्या भगवान, मैंने तो आपसे सौ मांगे थे, आप मुझे सत्तर दे रहे हो, राइट। अब वो क्या करता है, दोबारा से लेटर लिखता है, ठीक है, वहीं से वो पोस्ट ऑफिस से ही लेता है, एक पर्चा पेन लेता है और लिखता है कि God of the money that I asked for, के जो मैंने आपसे पैसे मांगे थे ना, ओनली सेवेंटी पैसोज रीच्ड मी, कि मेरे तक केवल सत्तर पैसों आए हैं। अब लेंचो का एक विश्वास था कि ना तो भगवान मुझे मना कर सकता है कि मुझे ज़रूरत है, भगवान मना कर ही नहीं सकता, और ना ही ऐसा हो सकता है कि भगवान मेरी बात को ना सुने। तो यानी कि किसी इंसान ने हेरा फेरी करी है। तो अब वो बोल रहा है कि भगवान देखो, मैंने जो पैसे मांगे थे केवल सत्तर पैसे आए हैं, पैसों आए हैं मेरे पास, आप प्लीज़ मुझे बाकी के भेज दो, since I need it very much, क्योंकि भैया मुझे ज़रूरत है, मेरी फैमिली भूखी रह जाएगी, है ना, मुझे पैसों की ज़रूरत है। बट लास्ट में वो क्या लिखता है, don't send it to me through the mail, आप मुझे इन पोस्ट ऑफिस एम्प्लॉयज के जरिए मत भिजवाना पैसे। क्यों? Because they are a bunch of crooks. Bunch of crooks मतलब बेईमान लोग, डिसऑनेस्ट पीपल, और नीचे साइन कर देता है लेंचो। कहने का क्या मतलब हुआ, सोचो पोस्ट मास्टर को कितना बुरा लगा होगा, जिसने उसकी मदद करी, लेंचो ने उसी पर शक करा, है ना, कि इन्हीं लोगों ने मेरे जो पैसे हैं वो निकाल लिए हैं, ये डिसऑनेस्ट है, ये बेईमान लोग हैं, आप इनके थ्रू मुझे पैसे मत भिजवाओ। यहीं पे हमारा चैप्टर खत्म होता है। तो यहाँ पर जो कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें याद रखनी है कि आयरनी क्या है इस चैप्टर की। ये जो लास्ट में हम आयरनी क्या होता है, हम कुछ सोचे और कुछ हो जाए, अपोजिट चीज़ हो जाए। तो आयरनी क्या है बेसिकली इस चैप्टर की? आयरनी ये है कि जिस जिन लोगों ने इसकी मदद करी, पोस्ट ऑफिस एम्प्लॉयज़ ने इसकी मदद करी, और इसने एट दी एंड उन्हें ही बंच ऑफ क्रूक बोल दिया, ठीक है। दूसरी चीज़ यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट है वो है कॉन्फ्लिक्ट। कॉन्फ्लिक्ट मतलब लड़ाई। दो कॉन्फ्लिक्ट हमें यहाँ देखने मिलती हैं, ये आपके एनसीईआरटी में क्वेश्चन भी है, अगर आप क्वेश्चन आंसर्स देखोगे तो कॉन्फ्लिक्ट क्या है, एक हमारी बिटवीन ह्यूमंस एंड नेचर और दूसरी है बिटवीन ह्यूमंस एंड ह्यूमंस। एक एक करके मैं आपको बता देती हूँ क्या है इसका मतलब।
तो अगर मैं बोलूँ कि ह्यूमंस एंड नेचर के बीच में हमें लड़ाई देखने मिली, तो वो लड़ाई क्या थी कि भाई एक तो ह्यूमन ने इतनी मेहनत करी अपनी फील्ड पे, लेंचो ने इतनी मेहनत करी, और बदले में नेचर क्या हो गया, नेचर वायलेंट हो गया, है ना, भारी तूफान दे दिया नेचर ने, ओले बरसा दिए। तो एक तो ये कॉन्फ्लिक्ट देखी। दूसरी कॉन्फ्लिक्ट ह्यूमंस और ह्यूमंस की, कि यहाँ पोस्ट ऑफिस एम्प्लॉयज़ ने मदद करी, एक इंसान ने दूसरे इंसान की मदद करी, बट इंसानों को आजकल अपने भाइयों पर ही भरोसा नहीं रहा है बिकॉज ऑफ दिस दुनिया एंड कल्चर। तो ये एक कॉन्फ्लिक्ट थी ह्यूमंस एंड ह्यूमंस की। ठीक है बच्चों, so that's it for today's class. मैं दोबारा बोल रही हूँ, होमवर्क कर लेना, आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करना है and you guys can attempt your homework. साथ ही साथ अगर आपको लाइन बाय, वैसे तो इसमें सारी चीज़ें कवर्ड है, कोई भी दुनिया का लेक्चर उठा लो, कोई एक्स्ट्रा चीज़ मिल जाए तो मुझे बता देना। दूसरी चीज़, यहाँ पे सारी चीज़ें कवर्ड है, स्टिल अगर आपको लाइन बाय लाइन देखना है एनसीईआरटी का कि मैडम एक एक लाइन एक एक वर्ड बता रही है, तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डलवा दूंगी, आप लोग देख सकते हो। एंड ऑल्सो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना आज का लेक्चर कैसे लगा, इसे आपको और बाकी के चैप्टर्स के लेक्चर्स चाहिए या नहीं। I'll see you guys in the next class. Thank you so much everybody. Bye bye. Take care.